वेल्कम अमर सर योटोफ चैनल इस पर आप समोंगा स्वागत है आज मैंने आबरिज के कुछ शांदार कुश्चन लिये हैं विदाउट यूजिंग पेइन पेपर इनको सौल्ब किया जा सकता है और वो मैं करके दिखाऊंगा लेकिन मैं लिखके भी दिखाऊंगा आप एंजॉय करेंगे चाहे आप बैंक प्यो बैंक गलर्क एससी रेलवेज आर आर बी एंटीपी सी एससी सीजियर कोई भी कॉम्पेटिटिव एक्जाम देते हों आवरेज का कुश्चन तो आना ही आरा है इवन आप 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 प्री दीजिये, में दीजिये, LIC का में दीजिये, कुश्चिन तो आएंगे concept भी मैं बताऊंगा, आईए बात करते हैं सबसे पहले मैं question पढ़ता हूं लेकिन question पढ़ने के पहले chapter बनाने का जो concept है average का definition if all the items are distributed equally how much each will get that each equal value is said to be the average यह one line का definition है यही इस chapter के लिए गीता है, कुरान है जो बोलना है बोलीजिये इसी के इर्दिगर्द सब कुछ होना है ठेक है? यह definition आपके दिमाग में खुमता रहा चाहिए the average weight, first question of 45 students of a class is 52 class है, उसमें 45 students है average weight 52 kg है यानि equally बाटें तो 52, 52, 52, 52 किसी का 54 होगा, किसी का 48 होगा, 47 होगा, 80 होगा सब को equally बाटें तो 52, 52, 52 5 of them, 45 students है आपसमें 5 of them whose average weight is 48 kg leave the class, 5 अगर 48 वाले चले गए, तो 52 से 48 कम वाले गए, इस पर विचार ही नहीं करते रहें अगर जाने वाले भी 48 का है और आने वाले भी 48 का है यहीं पर, यहीं पर, यहीं पर, सब कुछ है, तो कोई इसर नहीं पढ़ेगा, जितना बड़ा गढ़ा पैदा होगा उसको भर देगा, 48 ना होके 54 है, 6 kg जादा है, उन 5 का जादा है, 6 into 5 30 kg जादा है, इस 30 kg को 45 students में distribute कर देजे, 30 by 45, 2 by 3 से बढ़ेगा, 52 will become 52 and 2 by 3, that means base answer, कहने का मतलब यह है, कि 48 weight, average weight वाले के जगह पर जदी 54 average weight वाले 5 students आते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, तो इसके कारण कुल बिला के यह 6 into 5 30 जादा लाते हैं, तो 45 students का 52 तो है ही, और उन सबों में जदी distribute करेंगे, तो 30 by 45 से increase करेगा, यानि 2 by 3 से increase करेगा, तो new average 52 and 2 by 3 होगा की नहीं, 1st question, ओले, clear? चले, 2nd question क्योर, आई, बढ़ता हूं, the batting average of 40 innings of a cricketer, cricket player is 50 runs, रुकी, रुकी, एक cricket player है, उसके 40 innings, जो खेले उसने, average 50 runs का है, यानि 40 innings में किसी में century मारा होगा, किसी में 0, सबों को जब एक्वरी distribute करते हैं, तो ऐसा लगता है कि 50-50 runs उसने सभी 40 innings में बनाई, वह इसे नहीं बनाना है, total कितने बनाई, no, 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 50-50-50, चालीश डंडे नजर आ रहे हैं, सभी 50-50-50 वाले हैं, okay, his highest score exceeds his lowest score by 172 runs, अब इन 40 innings में, one inning है जिसमें कि highest बनाया होगा, और one inning होगा जो lowest बनाया होगा, तोनों के बीच में gap है 172 runs का, ठेक, दो, इस तू को अलग कर दीजे, तो 40 में 2 इसर, 38 इसर, 2 और इसर, 38, total 40, but when equally distributed, average is, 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 average is 50 runs, if these two innings are excluded, then the average of the remaining 38 innings is 48, रुकी, रुकी, बताता हूँ, 2 innings, 38 innings, सबों को बराबर माटा तो क्या आया, 50, 50, 50, 50, इसको छोड़ दें, तो इनका है 48, 2, 2, 2, 2, 2 कम है, किते हैं, 38 हैं, 38 innings का, 2, 2 कम है, तो 38 into 2 का गढ़ा, 38 into 2 का डंडा, पर दो इनिंग हैं, दोनों 38, 38, 50 plus 38, 88 हुआ कि रहें, एबरेज स्कोर, उन 2 innings का, जो की हाइस्ट और लोइस्ट स्कोर वाले हैं, 88 हुआ, यहां के बाद, मैं थोड़ा रोकता हूँ, आप चाहें तो बोलेंगे, कि हाइस्ट और लोइस्ट, हाइस्ट इनिंग, का जो स्कोर था और एक्स था, लोइस्ट का वाई था, तो एक्स ब्लस य इस गिवन 88 into 2, एक्स मिलस य इस गिवन 172, then solve it, you will get values of X and Y, पर मैं ऐसे नहीं चाहता, मैं क्या चाहता हूँ, बताता हूँ, उन दोनों का आवरिज तो 88 है न, ठेक, 88 है न, 88 हमने निगाला, 38, 38 करके, दोनों को मिला, तो 50 plus 38, लिखके भी दिखाऊँगा, तो 88, 88 है, मुझे बताईए थोड़ा एक बताता हूँ, दो वैक्ति को जदी हम आधा आधा बाढ़ते हैं, 50-50, तो एक का 2 चीन ले, तो 4 का डिफरेंस पैदा होगा की न, माल देजे 100 रूपीज है, अदोनों को 50-50 दे दीजे, तो mid value 50 है, अगर किसी का 2 चीन ले, तो 48 हो जाए, 2 इसको दे दीजे, तो 52 हो जाए, 4 का डिफरेंस पैदा होगा की न, mid point से जितना distance होगा, उसका double का difference होगा की न, तो mid point 88 है, और difference है 172 का, यानि mid point से उपर नीचे यी बराबर है, तो 172 का half कितना हुआ, 86, 88 से 86 जादा, 88 से 86 लेस, लेस माने 2, 1 value is 2, and 88 प्लस 86, 90 प्लस 84, 174 इस थाइए स्कोर, and the lowest is 2, without using pen and paper, आप पता सकते हैं की क्या है, अना की मैं करके दिखाता हूँ, देखी ऐसा है की ये, second number question, ये 38 इनिंग्स है, ओके, इसका average 48 है, और 50 इनिंग्स का, यानि 2 इनिंग्स यहाँ पर है, 50 है, आप मुझे बताईए, कि जतना बड़ा गड़ा, उतना बड़ा डंड़ा, गड़ा है, तू तू करके, तू तू करके, 38 का, तो 2 इन्टू 38 का गड़ा, तो 38 इन्टू 2 का डंड़ा न हो, जल्दे बुलिए, यानि ये 38, 38 न हो, आबरेज, यानि 88 न हो, अब मैंने आपको पहले का, अगर आप सौल करना चाहते हैं, तो इसमें एक हाइस्ट बोल दिजिए, एक लोइस्ट बोल दिजिए, हाइस्ट को X बोल दिजिए, लोइस्ट को Y बोल दिजिए, तो X प्लस Y आपको दिया हुआ है, कितना? 88 का डबल, और लोइस्ट भी दिया हुआ है, 172, and solve, पर मैं ऐसे नहीं चाहता, मैं ये कह रहा हूँ कि यहां से, यहां से, यहां से, यहां से, जोगी वैली होगा, यहां से, yहां से, 172, यहां तो यह स्पेस नहीं है, तो और वपर जाएगा, 172 का हाफ, निछे, 172 का हाफ, उपर, हाफ, हाफ, 172 का हाफ, 172 का हाफ, 86, उपर, 86, निचे, निचे, तो यह यह वैली क्या आया, 2, 2, 2, एक value 2 है, यह वाला, यह आपर, यह आपर, यह value 2 है, और दूसरा value कि इतना है, 174, एक value 174, आपसे highest score पूछा था, वोली, इसको तो आप solve करी सकते हैं, बर मैं चाहता हूं, ऐसे कीजी, pain paper की जर्वत नहीं पड़ेगी, शांदनार question ही कि नहीं, आप आगे बताता हूं, third question, ठीक है, third देखे, nine persons went to a hotel for taking their meals, ठीक है, nine persons के hotel में, खाना खाने करी, eight of them spent rupees 12 each over their meals, to keep, nine में से eight ने, average 12 रुपीस का खाना खाया, कोई 14 होगा, कोई 10 होगा, 9 होगा, सब बरावर बाटे, तो eight का कितना आया, 12, 12, 12, eight का 12, 12, 12, and the ninth, देखे ऐसे, eight persons का आया, 12, 12, 12, and ninth, जो एक बचा हुए, ninth, ninth, spent rupees eight more than the average expenditure of all the nine, eight है, एक और होगा, nine, उसका जितना average होगा, ये, इससे eight रुपीस ज्यादा खर्च किया, तो जितना बड़ा डं दा, उतना बड़ा गधा, eight का लंदा, eight का गधा, eight का गधा, eight लोग है, एक-एक मिलेगा, एक-एक का गधा, 12 है, एक-एक का गधा, हाइट क्या हुआ थर्टीन थर्टीन इन्टो नाइन हड़न सवन्टीन रुपीज टोटेल जल्दी बोलिए देखें मैं बताता थर्ड नमबर पॉस्चिन क्या किया गया एइट है एइट इन्होंने ट्वेल्थ के आवरेज से खर्च किया नाइन्थ जो परसंड है इसने इनके आवरेज से एट जादा खर्च किया तो आवरेज से इनका जो नाइन्थ का जो आवरेज है इससे एट जादा खर्च किया तो ये अगर आवरेज है तो जितना बड़ा गंडा उतना बड़ा गठ्ठा एट रुपीज को अगर हम एट में डिस्टिबूट कर दें तो वन वन पड़े हैं कि लिए तो यह गाप कितने का हो वन का वट इस हाइट नाइन का विश्क्या है तो टोटल कितना हुआ टोट už एट हम ख आप यह बिए णिकेडए कराएं कि नत्यु का टोट सिर्टेन कराइथ है थो प्रेज सॉणआ यह ए आपरीज का टोटल कॉसेप्ट है हर वन पेडुक्षट इसम घा पिस खिशता फिकेवश और रुपेश, तो रुख एप्टल को स्ते हैं झाल झाल